पूरी पार्टी, जिला, महानगर और संग्ठन के साब से तोजले, आउला और बहड़ी या पूर जिला, सब एकत्रित यहां पर एकत्रित हैं, सारे उमीदवार भी यहां पर उपस्तित हैं, सब को हम लोगों ने बदाई दिया है, हमका स्वागत क्या है, सब के पर्चे दाख होएंगे, और शाम के छे बज़ एक बात हम लोग समिक्षा करेंगे, कि कहां पर क्या कमी रह गई है, या कहीं किसी को बापस कराना है, तो हमारा बिश्वास है, अगर कोई जिसको पार्टी ने सिम्मल की घोशना नहीं की है, उसका नाम बापस कराने का काम हम लोग शाम को जिला पंचायत का चुनाओ, हम अपने प्रत्याशी को घुश्रा करके लड़ा कर जिताने का काम कर रहा है, क्योंकि जिला एक बड़ा संगठन है, और अब भारत सरकार जिला पंचायतों को वजबूत दिशा दे रही है, अच्छा पैसा दे रही है, और विकास की दिशा, पिकास की काती, हमारा मानना और हमें बहुचकी कर रहा है, कि जिस एक ता के सा थ हम लोग इस काम में जूट है, आप यहां देख रहे हैं, पूरी पार्टी खटी एक जुट आपको दखाई दे रही है, और निस्चित रूप से आब मोदी जी और योगी जी के बारे में कुछ कहने की आवशक्ता नहीं है सबकी राय भारतिय जनता पार्टी के साथ है तो मैं आपके माध्यम से सभी बरेली बासियों को शुबकामना है और बास्तब में इस चनाव गंपूरी गंपीरता से मिलकर लगता है बहुत-बहुत धन्यवाद देखिए प्रतिष्ठा का सव पर भाजप्पा अपने प्रतियासियों को लड़ा रही है जिससे की पंचाय छेत्रों में गाउं तक हमारे काम पहुंच सकें वहां पर जो विवस्तित तरीके से काम नहीं होते थे वो विवस्तित तरीके से काम हो इमानदारी के साथ काम हो इसलिए भारतिय जनता पार्टी अपने समर्थित पंचायत के प्रतियाशियों को चुनाव लड़ा रही है सारे नेता एक जुट हैं और निस्चित रूप से परचम लहराएगा विपक्षियों के पास केंडीडेट ही नहीं है विपक्ष के पास केंडियेट नहीं है, उनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है, इसलिए भारती जनता पार्टी का पंचायत चुनाओं में पर्चम लहराने जा रहा है। जिला देट और जितने पार्टी के पदादकारी हैं, उन सब की जिम्मेदारी है कि जो हमारी पार्टी का अधिकरत प्रत्यासी है, उसको अधिक से अधिक जिता करके जिला पंचायत में बेजने का काम करें।